बेटे हुए हैं उसमें से एक लड़का मस्क नहीं लगाय हुआ है। लेकिन जम मास्क के बारे में उस लड़के से पूछते हैं तो लड़का कहता है हम प्राइवेट गाड़ी में बैठे हुए है मास्क की क्या दुरूत है लेकिन उसके इस जवाब के बाद हश राजपूत का क्या रियक्शन होता है आप इस वीडियो में देख लिए लास्ट में एक वीडियो और दिखाते हैं यहाँ पर एक लड़के को धुम देते हैं बगर मास्क पहने हुए और यह देखकर उस लड़के से हमदर्दी जिताने वाले बहुत सारे लोग एकठा हो जाते हैं आरे मारे मास्क पहना था इसलिए वार और का करेंगे यह उता है करदे आपको सब्सक्राइब मताईगा तुमाए वचीप अटाइगा तुम लोग रहा है आँ अ आव अ सलापते नहीं है कि रीपोर्टर बने से पहले हम गुंदा थे तो यह है हर्ष जी का शांदार करेक्टर इनका वीडियो अगर आपको देखना है तो इनका चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और अगर आपको गंभीज, संजीदा और सीरियस मुद्दों पर अच्छी वीडियो देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और लास्ट में हम मुख्या जी के उस वीडियो के थोड़े से और अंश आपको दिखाते हैं जिसको देख करके मुझे लगता यकीने आपको मजा आएगा तो मुझे यह बताई कि क्या क्या चांस लग रहा है आपका जीतने का इस चुनाव में तो जीतने के लिए कुछ मुद्दा भी होता है तो आपका मुद्दा क्या है सबसे जरूरी सवाल आप से करते हैं कि तालीबान के आपका क्या विचार है तालीबान एक बहुत ही मजबूत देश था तभी अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिए तो हम लोग और मास्क उसका जरूज़ी है यह नहीं तो मास्क क्या जरूज़त है जरूज़ी नहीं तो अभी फोटो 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 लेते हैं इधार आएए फोटो शूट होगा इधार रहे हम लोग तो जो जो परो नपरो नचा जरूज़ी है